नमस्कार, मैं साहुल पांडे और आप बने हुए हैं Bihar Ke Sath. बिहार में चुनावी माहौल है, ऐसे में नेताओं के बीच आपसी जो है वाक युद्ध छिड़ा हुआ है, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप हो रहे हैं और इसी कड़ी में नेता हद भी पार कर रहे हैं। औरंगाबाद में भी कुछ ऐसा ही हुआ है, इस रिपोर्ट को देखिए। औरंगाबाद के चुनावी रण में उतरे विवादों से नाता रखने वाले बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और भाजपा के कद्दावर नेता Ramadhar Singh ने एक बार फिर से बड़ा विवादास्पद बयान देकर यहां की चुनावी फिजा में भूचाल ला दिया है। पूर्व मंत्री ने अपने चुनावी प्रतिद्वंदी कांग्रेस के निवर्तमान विधायक आनंद शंकर singh पर ओछी टिप्पणी की है। टिप्पणी के लिए उन्होंने मगही की एक कहावत का भी इस्तेमाल किया है, लेकिन यहाँ पर भी उनसे थोड़ी सी मिस्टेक हो गई और वो गाड़ी का असली नंबर याद नहीं रख सके। इसी कारण वे गलत नंबर बोल गए। यह टिप्पणी कांग्रेस उम्मीदवार की पारिवारिक पृष्ठभूमि और उनके पिता की राजनीतिक पृष्ठभूमि से जुड़ी हुई है। सुनिए Ramadhar Singh ने क्या कहा।
तो अब आनंद शंकर singh और उनके पिताजी भी पहले कई बार घंटी बजा चुके हैं। अब लोग के पास तो अपने घूमने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। अरे वो पहले कहावत है मगही में कि गाड़ी के नंबर सत्रह छियासी, बाप ड्राइवर बेटा खलासी, तो है ना। तो खलासी और ड्राइवर घूम रहे हैं और सवारी कोई है ये नहीं है, तो जमानत जब्त होना है।
पूर्व मंत्री कहावत वाली ओछी टिप्पणी के बाद भी यही नहीं रुके, इससे आगे बढ़ गए और कांग्रेस के उम्मीदवार और निवर्तमान विधायक आनंद शंकर singh से खुद का मुकाबला नहीं होने की बात कहते हुए बसपा प्रत्याशी अनिल कुमार से सीधी लड़ाई होने की बात कह गए।
हमारी लड़ाई बहुजन समाज पार्टी के अनिल यादव से है। जितना जिसको सर्वे करा लेना है, लड़ाई नहीं बल्कि हम बहुत आगे हैं, लेकिन सेकंड अनिल यादव है। यह चुनाव पंचानवे की तरह हो रहा है। पंचानवे में बड़े बड़े महारथी लड़ रहे थे, सबका जमानत जब्त हो गया था। कांग्रेस उम्मीदवार को मात्र तीन हजार वोट आया था और हमारी लड़ाई कम्युनिस्ट पार्टी से हो गई थी। उसी तरह इस बार हमारी लड़ाई बहुजन समाज पार्टी से है।
इस टिप्पणी से कांग्रेस उम्मीदवार भी सीधे तौर पर भड़क गए। उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि यह चुनाव Ramadhar Singh का अंतिम चुनाव होगा, इसीलिए उन्हें हार का अंदाजा हो गया है और उनका मानसिक संतुलन गड़बड़ा गया है। लोकतंत्र में जनता मालिक है और जनता ने पिछली बार 18,000 वोट से उन्हें जिताया था।
देखिए, निश्चित रूप से 2015 में अट्ठारह हज़ार से ज़्यादा मतों से हारने के बाद कहीं ना कहीं उनका मानसिक संतुलन जो है वो गड़बड़ा गया है। जिस प्रकार की ओछी बातें, अभद्र भाषा का प्रयोग वो आए दिन करते रहते हैं, मैं समझता हूँ कि एक सभ्य इंसान को उस तरीके की भाषा का इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है। जहाँ तक बात है हार और जीत की, तो निश्चित रूप से मैं आपको ये बता दूँ कि पिछली बार 18 से हारे थे, इस बार 30 से हारेंगे, तीस हज़ार से हारेंगे। ये वक्त बताएगा। ये आज के वक्त में आप सवाल कर रहे हैं और 10 तारीख की मतगणना के बाद आप यही सवाल को दोहराइएगा, आपको पता चल जाएगा इस बार उनकी ये अंतिम लड़ाई होगी। जिस प्रकार से दूसरों पे लांछन लगाना, किसी के बारे में कुछ भी कह देना, इनके आरोपों की लंबी फेहरिस्त है। बोलने लगूं तो आदमी अपने आप में शर्मा जाए, इसलिए पब्लिक है ये सब जानती है, किसी को कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है और समय बताएगा कि कौन कितना पानी में है।
जब ऊंची टिप्पणी के खेल में Ramadhar Singh ने बसपा प्रत्याशी का नाम ले ही लिया तो बीएसपी कैंडिडेट अनिल कुमार भी भला कैसे पीछे रहते। आखिर यह बयान उन्हें बढ़त जो दिला रहा था। ऐसे में वे भी फूल कर कुप्पा हो गए और उन्होंने भी नहले पर दहला मारते हुए यहां तक कह दिया कि मेरे मुकाबले में कोई नहीं है।
मैं बता दूं कि पूरे गरीब Aurangabaad vidhansabha क्षेत्र के, चाहे वो दलित हो, महादलित हो, अति पिछड़ा हो, पिछड़ा हो या सवर्ण गरीब हो, सब मेरे साथ हैं। जो भी लोग कह ले, ले हमारी लड़ाई किसी से नहीं है, हमारे पीछे कोई नहीं है दूर दूर तक। मैं बता देना चाहता हूं कि हमारी लड़ाई किसी से नहीं है, हम सबसे आगे हैं, लोग हमारे साथ हैं, गरीब हमारे साथ हैं।
दरअसल Ramadhar Singh ने इस तरह की बयानबाजी से अपने विवादित राजनीतिक की आग की ठंडी पड़ी चिंगारी को फिर से हवा दे दी है। यह चिंगारी विपक्षी दलों के दोनों ही उम्मीदवारों पर भारी पड़ी है। ऐसे में दोनों अपने अपने तरीके से इसका विरोध कर रहे हैं। गौरतलब हो कि Ramadhar Singh का विवादों से पुराना गहरा नाता रहा है और विवाद और Ramadhar Singh दोनों एक दूसरे के पर्याय माने गए हैं। यह भी जान लीजिए कि Ramadhar Singh ने अपने विवादास्पद बयान में घंटी और ड्राइवर शब्द का जो इस्तेमाल किया है, वे शब्द औरंगाबाद के कांग्रेस कैंडिडेट आनंद शंकर singh के पिता यमुना singh के प्रति हैं। यमुना singh जब निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में औरंगाबाद से चुनाव लड़े थे तो उस वक्त उनका चुनाव चिन्ह घंटी छाप था और एक समय उन्होंने ड्राइवरी भी की थी। औरंगाबाद से रूपर्स की रिपोर्ट।